आज के इस वीडियो में हम Electrician interview questions जो अक्सर इंटरव्यूअर द्वारा पूछे जाते हैं तो आज हम उन्हीं में से कुछ important top 10 questions with answers को कवर करेंगे। क्वेश्चन एक, मल्टीमीटर क्या होता है और क्यों उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन टू, वोल्टेज की परिभाषा क्या होती है? क्वेश्चन थ्री, वोल्टेज और करंट में क्या अंतर होता है? क्वेश्चन फोर, इलेक्ट्रिक से लगी हुई आग को कैसे बुझाया जा सकता है? क्वेश्चन फाइव, एमसीबी का पूरा नाम क्या है और यह क्यों उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन सिक्स, सोलर इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है? क्वेश्चन सेवन, ओवरलैम्पिंग क्या होती है? क्वेश्चन एट, सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट किसका बना होता है? क्वेश्चन नाइन, सोल्डरिंग आयरन का बिट किसका बना होता है? क्वेश्चन टेन, यूपीएस का पूरा नाम क्या होता है?
क्वेश्चन वन, मल्टीमीटर क्या होता है और क्यों उपयोग किया जाता है? आंसर, मल्टीमीटर एक मेजरिंग डिवाइस होता है जो कि बहुत सारी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज का मापन कर सकता है, जैसे कि करंट, वोल्टेज, रेजिस्टेंस आदि, इसलिए इसे मल्टीमीटर या फिर वोल्ट ओम मिलीमीटर भी कहा जाता है।
क्वेश्चन टू, वोल्टेज की परिभाषा क्या होती है? आंसर, वोल्टेज एक प्रकार का इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है या फिर एक प्रकार का प्रेशर होता है जो कि किसी भी सर्किट में इलेक्ट्रॉन के फ्लो के लिए उत्तरदायी होता है, अर्थात इसी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स के कारण ही किसी सर्किट में करंट फ्लो होती है। क्वेश्चन थ्री, वोल्टेज और करंट में क्या अंतर होता है? आंसर, वोल्टेज एक प्रकार का इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है और यह किसी भी सर्किट में करंट के बहने के लिए उत्तरदायी होता है, जबकि किसी भी कंडक्टर के द्वारा इलेक्ट्रिकल चार्ज के फ्लो होने की दर को करंट कहा जाता है। वोल्टेज को वोल्ट में मापा जाता है जबकि करंट को एम्पियर में मापा जाता है। क्वेश्चन फोर, इलेक्ट्रिक से लगी हुई आग को कैसे बुझाया जा सकता है? आंसर, इलेक्ट्रिक से लगी हुई आग को बुझाने के लिए सी टाइप की गैस का उपयोग किया जाता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, और अगर हमारे पास कोई इंस्ट्रूमेंट उपलब्ध न हो तो फिर रेत और मिट्टी की सहायता भी ली जा सकती है। क्वेश्चन फाइव, एमसीबी का पूरा नाम क्या है और यह क्यों उपयोग किया जाता है? आंसर, एमसीबी का पूरा नाम मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है और यह एक प्रकार का सर्किट ब्रेकर होता है जो कि किसी भी प्रकार के फॉल्ट या फिर किसी भी एबनॉर्मल कंडीशन जैसे कि ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट में पावर सप्लाई को ऑफ कर देता है। इसका सबसे ज्यादा उपयोग घरों में पावर सप्लाई के दौरान प्रोटेक्शन के लिए उपयोग किया जाता है।
क्वेश्चन सिक्स, सोलर इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है? आंसर, जब किसी भी इलेक्ट्रिकल ग्रिड के द्वारा जो पावर सप्लाई दी जा रही है उसको जब सोलर पैनल्स के द्वारा कलेक्ट किया गया हो और यह एनर्जी सूर्य से प्राप्त की गई है तो इसे सोलर इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है।
क्वेश्चन सेवन, ओवरलैम्पिंग क्या होती है? आंसर, ओवरलैम्पिंग का मतलब होता है कि किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में इसकी रेटिंग ज्यादा वॉट का बल्ब लगा देना, जिससे कि इस बल्ब से निकलने वाली हाई हीट के कारण वायर जल जाता है या अन्य इंस्ट्रूमेंट प्रभावित होते हैं, इसे ही ओवरलैम्पिंग कहा जाता है।
क्वेश्चन एट सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट किसका बना होता है? आंसर सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट नाइक्रोम का बना होता है। क्वेश्चन नाइन सोल्डरिंग आयरन का बिट किसका बना होता है? आंसर सोल्डरिंग आयरन का बिट तांबा धातु का बना होता है। क्वेश्चन टेन यूपीएस का पूरा नाम क्या होता है? आंसर यूपीएस का पूरा नाम अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल ELC HINDI TECH को सब्सक्राइब करें। Thank you.